संसार कहता है भागो जितनी प्राप्ती करनी हो जितना आपको प्राप्त करना हो जितना एकटा करना हो जितना नाम करना हो जितनी आपको इज़त प्राप्त करनी हो जितनी आपको सोहरत प्राप्त करनी हो जितनी आपको दौलत प्राप्त करनी हो अब भागते रहो जितना भागोगे उतना पाओ ये किसका सुत्र है? किसका सुत्र है? संसार का संसार और धर्म दोनों को समझना बड़ा जरूरी है क्योंकि दोनों का जब तक समझवे नहीं होता हम जीवन को सफल नहीं बना पाते संसार ये कहता है भागते हैं संसार आपको भगाएगा वो कहेगा जितना भागेगा उतना पाएगा और धर्म ये सिखाता है कि ठेर जाओ जितना ठेरोगे उतना पाओ धर्म कभी भागना नहीं सिखाता धर्म ठेर ना सिखाता और मैं आपको बता दू भागने से वस्तू प्राप्त हो सकती है लेकिन ठहरने से वस्तू के मालिक प्राप्त हो सकती है और संसार में आकर कि आपने सब कुछ पा लिया लेकिन परमात्मा को नहीं जाना परमात्मा को नहीं पाया धर्मतत्मा को नहीं पाया तो फिर संसार में आकर क्या आपने किया क्या पराब चती है एक चीज़ समझ लेना जो चार चीजों के पास जो चार चीजों के पिछे आप अपना जीवन गवाँ देते हो आप अपना जीवन खत्म कर देते हो आप अपना जीवन समात कर देते हो ये चार घड़े संसार में ऐसे है जो कभी भर नहीं साथ है आप चाहे कितनी कोशिश कर लो अरे अभी तो आपका आयुष से बहुत छोटा है साट साल, सक्तर साल, अस्ती साल, नप्रे साल, सो साल उससे ज़्यादा कोई आयुष से नहीं होता अरे कहते हैं, जारो साल का नहीं लाखो वर्स का आयुष से भी आपको प्रात हो जाए फिर भी संसार के चार घड़े ऐसे है जो कभी नहीं भरबाते आज तक कोई उसको नहीं भरबाया बले बले समराडा करके चले गए फिर भी अतरुप्त ही गए फिर भी असंतुष्ट ही गए फिर भी उनको यहीं लगा के थोड़ा कुछ बाकी रह गया ये चार घड़े संसार में ऐसा है कहा पहला घड़ा सुक का संसार में जो सुक की कामना करता है सुक की खोज करता है उसका घड़ा कभी भर नहीं पाता चाहे कितना कुछ अंदर डाल दे, कितना कुछ अंदर स्वहा कर दे लेकिन वो कभी खत्म नहीं हो बाता, कभी भर नहीं पाता इसलिए सास्तकार भगवन कहते है कि संसार में आज तक जिस जिसने सुख की कामना करी है अंत तक ह सभी दुख प्राप्ता की जिसने ये सोचा कि ये व्यक्ति से मुझे सुख मिलेगा थोड़े समय के लिए मिल सकता है, मैं मना नहीं करता हमारे धर्मगरंद कहते है, हमारे सास्तर कहते है, हमारी गुरु परंपरा कहते है थोड़े समय के लिए निश्चित आपको प्राप्त हो सकता है लेकिन अंततह वा सुख दुख में परिवर्तिद हो जाएगा अंततह वा सुख आपके लिए दुख मनदा आपने ये सोचा कि वस्तु से मुझे सुख प्राप्त हो जाए ये मकार से मुझे सुख प्राप्त हो जाए ये परिवार से मुझे सुख प्राप्त हो जाए मेरी पत्नी से मुझे सुख प्राप्त हो जाए मेरे पुत्रों से मुझे सुख प्राप्त हो जाए हर चीज संसार में जिस जिसने संसार में सुख खोजने की कामना करी है अन्त था उसका गड़ा कभी नहीं बरपाया वो दुखी के दुखी रहा है कहां हमारे हाँ पे सच्चा सुख तो भीतर है अंदर जो गया उसको सुख प्राप्त हुआ उसको सुख प्राप्त हो जाएगा बहार जो भटकेगा उसको सुक प्राप्त नहीं हो ना है इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूँ ये संसार में जो आप दौड लगाते हो जो दौडते हो जो भागते हो लेकिन समझ लेना ये चार गड़े ऐसे है जो कभी नहीं बरसाते है पहला गड़ा सुक का दूसरी बात करते हैं दूसरा गड़ा है संपत्ति का कभी नहीं बरेगा आपके पास सो रुपे है तो भी आप असंतुष्ट हो आपके पास हजार रुपे है फिर भी आप असंतुष्ट हो आपके पास एक लाख रुपे है फिर भी आप असंतुष्ट हो आपके पास एक करोड रुपे है फिर भी आप असंतुष्ट हो आपके पास सो करोड रुपे है फिर भी आप असंतुष्ट हो और आपके पास हजार करोड रुपे है फिर भी आप असंतुष्ट ही रहोगे जब कि लिए तो 100 रुपे भी जादा है और जिसके पास संतस नहीं है उसके लिए 100 करोड भी कै भाखते रहता है भागते रहता है और ये 4 चीजें ऐसी है जो शंसार में आपको बहगाती आपको दोडाती रहती है लेकिन शास्तकार भगवन कहते हैं समझ लेना धर्म पूरा विप्रित है धर्म कहता है ठेर जाओ जितना ठेरोगे उतना प्राप्त होगा उतना मिलेगा संसार कहता है भागते रहो जितना भागोगे उतना मिलेगा लेकिन शास्तकार भगवन कहते है कि अंततह तो धर्म ही कावा सुख का गड़ा कभी नहीं बढ़ा संपत्ती का गड़ा कभी नहीं बढ़ा कितना ही मिल जाए लेकिन अंततह यही लगता है कि और थोड़ा मिल जाए तो अच्छा तीसरी बात करते है सुआद का गंड़ा कभी नहीं करते है भूजन की बात करते है हम कितना खाली है अभी तरह ज़रा हिसाब किताब तो लगा ज़र्म से लगा कर अभी तक कितनी रोटिया खाली होगी कोई हिसाब है अपने पास कितनी रोटिया खाली होगी रोज की दो भी गिनलो, तो भी गिनलो कितने दिन हो गए, किसी को 40, किसी को 50, किसी को 60, किसी को 70, किसी को 80, और लेकिन फिर भी जब भूजन करने के लिए बैठते तो कहते हैं, नहीं रोटी तो गर्मा गरम चाहिए, भूजन बढ़िया चाहिए, कहते हैं, महाराजी कम मिल ज और कोई चीज की सिकायद हमारे पास आये नाये लेकिन भोजन की सिकायद हमारे पास जरूर आती है महराज जी आज खाना बराबर नहीं था ये सिकायद जरूर आती है और और कोई चीज की प्रसंसा आये नाये लेकिन खाने की प्रसंसा भी हमारे पास जरूर आती है महाराची सतावधी मौस्व में बहुत मज़ा आ गया मैंने का ऐसा क्या मज़ा आया आपको भक्ति में मज़ा आया परमातना की भक्ति में गुरु भक्ति में अलग-अलग कारेक्रों में मज़ा आया अरे महराजी वो सब बात तो ठीक है, वो सब बढ़ी आई था, लेकिन भोजन क्या मजेदार था, बात जाने था, भक्ती में जितना मजा नहीं आता उतना तो भोजन में आता है, ये स्वाज का घड़ा ऐसा है हमारे जीवन वे, जो कभी भरता था, आज तक यदि बैठ करके, इंट्रोस्पेक्शन करे, आत्मनिरिक्शन करे, हमारे खुद की विचालना करे, तो पता चले कि ये जीवने, ये सरीर ने अभी तो कितना खा लिए, सुभे के नास्ते की गिंती करे, दुपर के भोजन की गिंती करे, सांग के भोजन की गिंती करे, तो पता चले कितना बड गंड़ा है कि जीवन भर उसमें डालते रहे जीवन भर उसमें भरते रहे लेकिन फिर भी दो घंटे निकले नहीं के याद आता है कि कुछ भोजन मिल जाए तो अच्छ पहले तो लोग एक टंक भोजन करते थे एक टाइम भोजन करते थे फिर धीरे दीरे तीन टाइम हो गया और आज कितने टाइम है कोई हिसाम किताब ही नहीं हमारे पास कितने टाइम भोजन करते है उसकी कोई गिनती ही नहीं है और इसलिए मैं आपको कहना चाता हूँ समझ ले पहला गड़ा, सुख का दूसरा, संपत्ती का तीश्रा, स्वाद का और कहते हैं चोथा गड़ा सत्ता का चितनी मिल जाए उतनी कम लगती नगर सेवक बन जाने के बाद पहले कुछ नहीं थे तो परमात्मा से प्रार्थना करते हैं परमात्मा ये मुर्सिपालिटिक एलेक्सर में जिता दे कम से कम नगर सेवक बन जाए और नगर सेवक पारसद बनने के बाद हमारी कामना इतनी बढ़ते जाती इतनी बढ़ते जाती है आज मैं ये स्थोच लेता है कि मैं ये बन जाओ तो बढ़िया, ये बन जाओ तो बढ़िया, अरे, पॉलिटिक्स की बात तो छोड़ो, घर में भी हम चाहते है कि हमारी सत्ता बनी रहे, सत्ता छोड़ने के लिए कोई तयार मैं, आज के समय की सबसे विसम परिश्थितिया है आज के समाज की सबसे विसम बात यह है कोई सत्ता छोड़ना नहीं चाता लेना सब कोई चाते है हर चाते के भले मुझे 80 साल हो जाए लेकिन सत्ता तो मेरी बर करार है वो छुटनी नहीं चाहिए अरे मैं कहता हूँ यह गड़ा ऐसा है जो जीवन भरा आपको कितनी सत्ता प्राप्त हो जाए लेकिन अंततह आपको यहीं लगेगा कि और ज्यादा मिल जाए तो अच्छा यह चार गड़े ऐसे है जो जीवन में कभी नहीं भरते लेकिन आप लोग कोशिस यहीं करते हो कि भर जाए और आप तो सोचते ही हो कि संसार में कोई नहीं भर बाया आपको ज्यान है आप जानते हो लेकिन आप यह समझते हो कि हम तो महापूरुस है हम कुछ भर लेंगे आपकी फित्रत तो यही है आपकी मेंटालिटी तो यही है संसार में कोई नहीं कर बाया आपको पता है आपको इतिहास पता है हजारों साल का के संसार में ये गड़े कोई नहीं भर पाया लेकिन फिर भी आप सोचते हो अपना पुन्य और अपने से भर जाए तो अपना पुन्य और अपने से भर जाए तो हो सकता है लेकिन मैं आपको बता दू समझ लेना निश्चित तोर पर जब आज अरिहंत पद की अराधना करने के लिए हम बैठे हैं तब मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि धर्म एक ही चीज शिखाते है थोड़ा थे है लिगा इतना मत भावगो ये जो चार चीज़े आप देखें आपने जीवन को जब आप देखोगे अपने जीवन का इंट्रोस्पेक्शन आत्मा निरिक्शन करोगे तो आपको कहीं न कहीं फील होगा कि चार चीजे तो है जो मुझे भगाती है उसके अलावा है क्या कभी स्वाद भगाता है कभी सुक भगाता है कभी संपत्ति भगाती है कभी सत्ता भगाती है उसके अलावा आपके जीवन में है यह चार जीजे है जो आपको भगाती है आपको दोड़ाती है और आप दोड़ते रहते हो राच दिर लेकिन अंतर तह कुछ प्रात नहीं होता म धायरना जरूरी है जितना धैहरेंगे उतना प्राप्त होगा ये धर्मगा होती है या भागने से कुछ प्राप्त नहीं होता या ठेरने से कुछ प्राप्त होता है इसलिए मैं आपको इतना कहना चाता हूँ थोड़ा ठेरो थोड़ा रुको थोड़ा खड़े रो अपने आपको थोड़ी संती प्रदान करो अपने आपको थोड़ा सुख दो अपने आपको थोड़ा समाधी में रखो को मन जो भटक रह बटक रहा है बटक रहा है इधर से उदर जो मन भाग रहा है उसको कही न कही निश्ची तर पर रोकने की कोशिश करो तभी जाके अरिहंत पद की सही माइने में हम आराधना दरूए झाल चका तर जो मन वादना दरूए थारी में हम झाल मन झाल कोशोड़ जनिदाना दरूए निया था शरूए तर पर रहा हैं दो ख़िसे को है का की सही में हम उदर जर रहा हैं इसकना भाहरा है एक रहा है तर शरूएल म